हेलो माई यूटूब फैमली बेलकम बैक टो अनदर ब्लॉग मैं हूँ अंजली कुमारे अब सब का स्वागत करती हूं कैसे हो आप लोग आई होब कि आप लोग अच्छे होगे आज है मेरा वेट लॉस जर्णी का डे तो यहां पर देख सकते हैं मेरा बेट 71.8 है मतलब टोटल तीन केजी 300 ग्राव मेरा वेट लॉस हो गया है 17 दिनों में और आज 18 दीन है मेरा वेट लॉस जर्णी का तो यहां पर सुबा में मैं रोज की तरह लुक वाटर ले रही हूं गरम पानी पीती हूं बड़ा गलास और थाराड का मेडिसिन लेती हूं यहां पर देखे मैं किचन में काम करने लग गई थी साथ में अपने लिए मैं पॉडर बना रही हूं जो मैं ग्रीन टी में डाल के लेती हूं तो यहां पर दो चम्मच ले रही हूं मैं जीरा दो चम्मच यहां पर गुलकी है और एक से दो यहां पर मैं दालचीनी ले रही हूं या पॉडर है आपके पास तो पॉडर भी ले सकते हूं इसको थोड़ा सा हल्का गरम कर लेंगे ताकि यह अच्छे से पिस जाए और इसको ना मैं ग्रीन टी में यूज करती हूं चीले वगएरा में यूज करती हूं यह भी कोई सूप वेट लॉस करती तो यूज करती यह तीनों इंग्रेडियन्स दू मैं यूज कर रही हूं ना ओर यह यहां पर हल्दी दो चम्मच में डाल रही हूं घर का पिसा हुआ दो चम्मच हल्दी यह काफी हेल फुल करता है गोलकी झीर अधी और यह धाली यह हमारा नम आपको दोडालो भगालो लेकिन वेट लॉस नहीं होता है इसलिए ना साथ-साथ कुछ घरेलू उपाई भी मैं करते रहती हूं अपने वेट लॉस जर्नी में ताकि मोटवलिज्यम फाइस्ट हो हमारा जो खाए ना वह अच्छे से पच जाए और सरीर को ना लगे वह फैट क फैट के फैट जमा ना हो सरीर में फैट वर्ण हो जाए बस ऐसा ही कोशिस रता मारा तो यह चोटा सा चममच मैं यहाप अपना ग्रीन टी में यूज करती हूं यह शू बगएर लेती हूं और अगर आप ग्रीन टी नहीं लेना चाहते हो न तो उसके जगह पे इसको नॉर् वीडियो में सेयर कर दूंगी बस आप लोग कॉमेंट्स करिएगा और यह फैट कटर रिंग ना हमेशा मैं चेंज करकर के पीती रहती हूं और यह ना मेरे को बहुत इफेक्टिव कर रहा है मतलब मेरा वेट लॉस जनी में बहुत यह असारदार है फैट कटर रिंग तो यहा इसली बनाने का कोशिज करती हूं ना हर भी अश्पतिवार को और मेरे को यह वाला कडी बहुत पसंद है तो हमेशा मैं बनाते रहती हूं और यहां पर कि यहां पर 10 बज़े लग बग यह एसगार्ड का जूस ले ले लेती हूं उसके बाद में एकसरसाइज करना अपना स्टार्ट कर देथी हूं यहां पर फर्स्ट में चल रहा है न उसको मैं हैंडेड टाइम का थ्री रेप्टेशन की थी एक ही जगह पर खड़े होके रनिंग की थी 100-100 time count करके यहां second में जो चल रहा है इसको भी मैं 100 time की थी दो बार 50-50 का set लगाई थी थार्ड में चल रहा है उसको भी मैं 50 time एक तरफ पैर से की थी and यह वाला exercise जो first में चल रहा है इसको मैं 20 time की थी और second वाला को भी 20 time की थी और दो तीन exercise और की पर यहां पर मैं एड नहीं कर पाई कुछ सेटिक में प्रॉब्लम हो रहा है आ नहीं रहा है यहां पर तो आज का सिल्फी जो मैं ली वही एड कर दी हूँ आज टोटल आदे गंटे का exercise की हूँ मैं सारे exercise करने में आदा गंटा लग गया था आज ब्लैक कॉफी नहीं ली बैस इतना ही करके मैं ठग गई थी यहां पर देखिए आज मैं बना रही हूँ अपने लिए चीला उसमें पनीर एड की हूँ प्रोटीन के लिए और इसमें ना सूजी बेसन और ओट स्तीनों मिक्स करके इसमें सिम्ला मीच, टमाटर, प्याज बगएरा मैं डाल के बनाई हूँ बहुत ही टेस्टी बना था पड़ी डालने के करणा थोड़ा सा आगे से करंची हो गया था तो बहुत टेस्टी लग रहा है यहां पे मैं कड़ी ली हूँ, आचार है यहां बहुत एक कम वाइल बनाई हूँ अचार है तो बहुत टेस्टी लगता मेरे को, चतनी नहीं था न इसलिए आचार ले ली और एक स्मॉल साइज का कैरट है और यहाँ एक नहीं दोनी तीन पकोडे मैं खाई हूँ और एक पकोडे ड्राइ पकोड़ा ही मैं खाली कीचन में क्योंकि मेरे सौल रहा नहीं गया और कड़ी मेरे को बहुत पसंद है तो मैं एक बड़ा कटोड़ा कड़ी ले लिए उसको मैं खाई बहुत अच्छे समझा आ गया अज पेट भर के खाई एंड यहां पे मैं खाना खाने के बाद कुछ मीठा खाने का मन कर रहा था तो यहां पे मैं अपना प्रोटीन लड़ू जो बनाई थी घर पे यह दोनों लड़ू घर का बना हुआ है मैं बनाई थी गूर डालके तो यह और तीलगूर का लड़ू यह मैं खाई और उसके एक डिर गंटे बाद ना बहुत ठंड हो रखा है तो अधरक वाला चाई ले रही हूं यह थोड़ा सा चाई जब मैं पी ही रही थी ना कि मम्मी का कॉल आया और बहुत ही बुरा न्यूस सुनने को मिला कि अब दादी इस दूर रहते हैं ना मारा माईके का जो फैमली है बिहार में रहती है और मैं राची में रहती हूं तो इतना दूर से जाना संबब नहीं था तो मैं नहीं जा पाई वीडियो कॉलिंग पे ही देखी बहुत मतलब की फ़ड़ा सा तब्यत भी खराब हो गया मेरा मतलब सुनके और रोना वगएरा होता है ना जे दिन किसी कारण बस रो लेती हूं ना तो मेरा तब्यत घराब हो जाता है तो यह मैं इसलिए मैं फेस नहीं दिखा पाई इस वीडियो में और यह बाइस ओवर मैं एक दिन के बाद कर रही हूं मैं सोची नहीं अब चैलेंज ली हूं तो इतना हूँ पाएगा मैं सेयर करने का कोशिस करूँगी पर बहुत कष्ट में थी दादी और बहुत प्रॉब्लम था उनको पर चली गई बस यही था कि मैं लाश्ट टैम उनको देख नहीं पाई वीडियो कॉलिंग में देख ली पर क्या ही कर सकते हैं तो यहां पर आप ल आलू उवाल के रख दी थी कि रात में आलू पराठा बनना था तो इसलिए आज आलू पराठा ही खा रही हूँ मैं सोजी थी मैं जो पराठा लूंगी न उसमें तेल यूज नहीं करूंगी कोई सा भी लेकिन कॉल पे बात कर रही थी मम्मी से बात करते करते पता ही नहीं कब पूरा पराठा मेरा बन गया तो वहीं वाला एक पराठा का री हूं और ट। मेरा बीपी लो होने लगता है था अब बहुत वीक वीक फील होने लगता है मेरा यह प्रसनल मतलब मैंटर पता नहीं ऐसा क्यों होता है पर फिर भी मैं खाई चुई करके इसको अच्छे से फिर लाश्ट में एक मैं मीठा भी ली ती जो घर में मैं लड़ू बनाई थी ना ती लोड़ गुणवाला वो मैं लड़ू भी खाई थी क्योंकि बहुत लोग जैस क्रिविंग होता है तो इसलिए होमेट था तो खाली और मैं 30 डेज का वेट लॉस चैलेंज ली हूं आज 18 दे मेरा कंप्लीट हो गया है पर देखती हूं कितना दिन और मैं सेयर कर पाऊंगी तो आज के लिए इतना ही मिलते हूं नेक्स ब्लाग में थाइंक्यू फर वाचि प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा वीडियो को लाइए